जैतपुर एक्सटेंशन पार्ट 2 की खड्डा कॉलोनी में जुमा शाम को जेरे तामीर इमारत की पुरानी दीवार गिर गई। दीवार के मलबे के नीचे दबने से दो बच्चों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दो की हालत गंभीर बताई जा रही है। अस्पताल में उन्हें भर्ती करा दिया गया है। पुलिस तामीर करने वाले मुलजिम की जानकारी जुटा रही है।
पुलिस को शाम करीब 6:30 बजे खबर मिली थी कि खड्डा कॉलोनी में दीवार गिरने से 2 बच्चों की मौत हो गई है और 2 घायल हो गए हैं। खबर मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची। जब तक घर वाले बच्चों को अस्पताल ले जा चुके थे। यहां पुलिस ने तफ्तीश की तो पता चला कि कॉलोनी में एक जेरे तामीर इमारत की पुरानी दीवार गिर गई। इसके मलबे के नीचे दबने से कॉलोनी में रहने वाले 8 वर्षीय ईशान और 5 साला हमजा नाम के बच्चे की मौत हो गई। इसके अलावा 6 साला रोशनी समेत एक और बच्चा घायल हो गया। दोनों के घर वालों ने नजदीक के अस्पताल में भर्ती कराया। पुलिस के मुताबिक कॉलोनी में जेरे तामीर इमारत के बेसमेंट की खुदाई की जा रही है। यहाँ पर शाम को बच्चे खेल रहे थे, तभी जर्जर दीवार अचानक गिर गई। बच्चे दीवार के पास होने से मलबे के नीचे दब गए। घटना के बाद कॉलोनी में अफरा तफरी मच गई। कॉलोनी के लोगों ने फौरन ईंट और मिट्टी को हटाना शुरू किया। मलबे में दम घुटने से ईशान और हमजा की मौके पर ही मौत हो गई। बच्ची रोशनी का पैर टूट गया। चौथे बच्चे की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। क्षेत्रवासियों ने बताया कि बिल्डर जर्जर दीवार के पास ही बेसमेंट खुदाई की मिट्टी डाल रहा था। इससे लगातार दीवार पर दबाव बन रहा था, इसी वजह से दीवार गिर गई। दारुल हुकूमत दिल्ली में लगातार बढ़ते आलूदगी के चलते सरकार ने किसी भी तरह के निर्माण पर रोक लगा रखी है। इसके बावजूद मुलजिम बिल्डर पिछले कई दिनों से तामीर का काम करा रहा था। रिलेटेड डिपार्टमेंट को भी इस हादसे की जानकारी दी गई। वहीं हादसे के बाद से मरने वालों के घर वालों का रो रो कर बुरा हाल है।
इलाके की जो है निगम पार्षद आम आदमी पार्टी से श्रीचंद वोरा मेरे साथ मौजूद हैं, वो मौके पर पहुंचे हैं। वोरा जी, जो आज यहाँ पर ये बीती रात मामला आया है सामने, क्या देखा आपने और क्या किया जा रहा है आपके?
ये था कि यहाँ पे जो है काम शुरू था, तो लोगों ने जो बताया यहाँ पे चारों तरफ से दीवार थी, तो चारों तरफ से दीवार होने से तो कोई चीज़ ज़्यादा एकदम दिखती नहीं है। तो अंदर ही अंदर उन्होंने क्या करा कि मिट्टी इकट्ठी करनी शुरू करी, और जैसी मिट्टी जब आप जगह आप देख रहे हैं यहाँ पे कम से कम 10 फुट की दीवार थी रात को, ठीक है।
पीछे हो रहा।
जब वहाँ पे मिट्टी इकट्ठी हुई तो इस गली में जो है 10 फुट 8 फुट के आसपास की दीवार थी, तो उस मिट्टी से उस दीवार की तरफ वजन आया और वो दीवार एकदम में गिर गई गली के अंदर। लेकिन जब गिर रही थी तो उस समय हमारे बच्चे वहाँ पे खेल रहे थे, तो अचानक उन बच्चों के ऊपर वो दीवार गिरी, तो ऑन the spot 2 बच्चे हमारी डेथ हो गई।
अब ये बताइए, इस तरीके के निर्माणाधीन जो कार्य चल रहे हैं इसमें बिल्डर लापरवाही करते हैं, उनके लिए क्या कार्रवाई की जा रही है?
देखो, लापरवाही तो हुई है, बच्चे जब भी तो मरे हैं, और हम तो ये कहते हैं कि ऐसे लोगों के ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। इन पे मुकदमा दर्ज करने के साथ साथ बढ़िया सा इनको मुआवजा भी दिलाना चाहिए, क्योंकि जिससे कि कोई काम करे तो वो काम करने से पहले रियायत करे कि हमें काम किस तरह से करना चाहिए, हर तरह से फैसिलिटी रखे, हर तरह से सुविधा रखे कि इस तरह का आसन हो।
सरकार के नुमाइंदे हैं आप, आपकी तरफ से जो है सरकार से क्या कुछ किया जाएगा?
देखो, सरकार की तरफ से अभी मेरी बात सीनियर लीडरों से हुई है, तो जल्दी जो भी होगा वो आप सबके सामने होगा।
देखिए, ये इलाके के निगम पार्षद हैं श्रीचंद वोरा, जिनको आप सुन रहे थे। तमाम तरीके की जो है कार्रवाई यहाँ पर करने की बात की जा रही है। लोगों का भी साथ है और पुलिस प्रशासन के ऊपर जिस तरीके से कार्रवाई करने के ऊपर सवाल उठ रहे हैं कि पुलिस प्रशासन सही से कार्रवाई नहीं कर रहा, तो उसके लिए भी लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं कि ताकि एफआईआर जो है वो सही धाराओं में दर्ज हो सके।
ईशु कहाँ गया, ईशु कहाँ गया? अल्लाह।
कहाँ खेल रहा था बच्चा आपका?
घर में ही था, पूरा दिन घर पे ही तो था। मैं नहीं निकालती थी ठंड की वजह से। बाहर सामान लेने गई, इतनी देर में पता ना बाहर कैसे चला गया।
क्या बिल्डर की लापरवाही क्या है?
मेरा बच्चा।
बिल्डर की लापरवाही है, काम बंद होने के कारण भी फिर भी काम करा रहे थे चुप चुप के। उसकी दीवार के सहारे इन लोगों ने मिट्टी डाल रखी थी, मिट्टी डाल के उसको दीवार पर वजन गिरा हुआ और वो दीवार उस पर बच्चों पे गिर गई।
भैया मुझे मेरा बच्चा चाहिए, मुझे मेरा बच्चा चाहिए,
बच्चा बाहर निकल के ही गया, सो के गया है घर में से। सामने शादी का माहौल था, बच्चा देखने के लिए दावत भी थी और बच्चा भी देखने के माहौल में चला गया। बोले चले। उसके बाद में भैया दब गए दोनों बच्चे, गड्ढा खोद खोद के निकाले, सारी आते बाहर हो गई, भेजा हाथ में आ गया भैया, सब कुछ चला गया।
मुझे भैया मेरा बच्चा चाहिए। अल्लाह कोई दौलत नहीं चाहिए, मुझे मेरा बच्चा चाहिए। अल्लाह मेरा बच्चा चाहिए।
गरीब औरत है, किराए पे रहती है इसके।
बच्चे खेलते थे यहाँ, रोज खेलते थे बच्चे गली में। और दीवार बहुत जर्जर थी, बहुत पुरानी दीवार थी। और अंदर से नींव खोदी, वो मिट्टी दीवार के साथ डाली, उसके प्रेशर से दीवार गिर गई। बच्चे वहाँ खेल रहे थे, वो दीवार के नीचे आ गए। अब काफ़ी देर हो गई निकालने में, दो तो ऑन the spot ही ख़त्म हो गए।
बच्चों की कितनी उम्र रही होगी?
बच्चों की मेरे ख्याल से होगी 6-7 साल। हाँ, और एक लड़की है जो बहुत ही उसके चोट आई है, टांग वगैरह टूट गई है।